Shri Sairam Ayurveda में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Pratishyaya यानी sardi jukham, Running Nose, Cold. आजकल बारिश का मौसम है, इस मौसम में वायरल इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है और अभी तो Corona वायरस का इन्फेक्शन भी चल ही रहा है। तो इस समय में ज़्यादा प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है, ज़्यादा सेहत के ऊपर ध्यान देना ज़रूरी है, Immunity को बढ़ाना ज़रूरी है ताकि वायरस से हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट कर सके। उसके लिए हमने एक Immunity काढ़ा बनाया था, हमने इसको इसका पिछली वीडियो में बताया था आपको, आप उसको भी स्टार्ट कर सकते हैं। आने वाले समय में जो रेडीमेड काढ़ा भी बनेगा हमारा, उसको हम लोग जल्दी ला रहे हैं, तो वो भी आपको मिल जाएगा। लेकिन आज Pratishyaya के ऊपर बात करने वाले हैं, उसके सिम्टम्स क्या है, उसके कॉज क्या होते हैं, उसके ऊपर ट्रीटमेंट क्या करनी है या घरेलू कुछ उपाय है उसको भी उसके बारे में बताऊंगा सबसे लास्ट में। सबसे पहले कॉज क्या होते हैं, इसके कारण क्या क्या है। एक तो बारिश में भीगना, ठंडी हवा में फिरना, धूल मिट्टी, बहुत समय तक सिर गीला रखना, खास करके ये महिलाओं में प्रॉब्लम आता है, ठंडी चीज़ें खाना, कोल्ड ड्रिंक्स लेना, दही खाना, इस कारण से भी आपको sardi jukham की प्रॉब्लम होती है। सबसे मेन कारण होता है आपके पेट में अगर वर्म्स है, पेट में कीड़े हैं, तो आपको हमेशा sardi jukham की प्रॉब्लम रहती है। जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है तो उनको समझ लेना चाहिए कि आपके पेट में 99% आपको पेट में कीड़े हो सकते हैं। तो ये तो आपकी नाड़ी परीक्षण करवाने के बाद ही पता चलेगा। सिम्टम्स क्या क्या होते हैं? सिम्टम्स एक तो Running Nose रहेगा, नाक से पानी बहना, बुखार रह सकता है, खांसी हो सकती है, कफ निकलता है बाद में, उसके साथ साथ आ, सिर में दर्द होता है, आंखों से आंखों में जलन होती है। तो ये सब सिम्टम्स जो है वो Pratishyaya के अंदर आते हैं। ये तो कॉमन सिम्टम्स है, वो सबको पता है। लेकिन इसके ट्रीटमेंट करने से पहले हमें उसके टाइप्स देखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर जितने टाइप्स है उसके अकॉर्डिंगली हमें ट्रीटमेंट करनी होती है। वातज, पित्तज और कफज ऐसे तीन टाइप्स होते हैं। चार नंबर का होता है, ये तीनों को मिला करके जो सिम्टम्स देखने को मिलते हैं उसे सन्निपातज Pratishyaya कहा जाता है। और एक होता है रक्तज Pratishyaya. वातज Pratishyaya में वात दोष के अकॉर्डिंगली आपको सिम्टम देखते हैं, जैसे कि छींकें आना, बहुत ज़्यादा छींकें आती है खास करके सुबह के टाइम पे। उसके साथ साथ नाक से पानी एकदम पानी के जैसा पानी, मतलब पानी के जैसा बहता रहता है सफ़ेद कलर में।
साथ ही आपको बुखार आ सकता है, शरीर में दर्द होता है। ये सिम्टम्स वातज Pratishyaya के अंदर आते हैं। पित्तज Pratishyaya के अंदर आपको एक तो जो सर्दी है वो थोड़ी सी हल्की सी गाढ़ी बन जाती है, पीला कलर आ जाता है उसको अंदर, बुखार आता है, आंखों में जलन होती है, जो नाक से हवा निकलती है उस वो भी गर्म लगती है, शरीर में आलस बना रहता है, हल्का सा आलस बना रहता है इसके अंदर, कुछ काम करने की इच्छा नहीं होती, शरीर एकदम अकड़ जाता है। ये पित्तज Pratishyaya के अंदर आता है। कफज Pratishyaya में बुखार आएगा, जो नाक से पानी बह रहा है वो एकदम, जो स्राव हो रहा है वो एकदम गाढ़ा बन जाता है, पीले कलर में या हरे ग्रीन कलर में भी बन जाता है। छींकें कम आती है इसके अंदर, शरीर में दर्द, आलस बना रहना, शरीर शरीर में अकड़न रहती है, टेस्ट का पता चलना चलना बंद हो जाता है, स्मेल पता नहीं चलता है कफज Pratishyaya में। तो ये सिम्टम जो है ये तीनों दोष के अलग अलग है ही, लेकिन अगर एक साथ आ जाते हैं तो उनको सन्निपातज Pratishyaya कहा जाता है। उसमें सभी सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं। रक्तज Pratishyaya में पित्त के साथ पित्त के जितने सिम्टम्स हैं वही सिम्टम्स रक्तज Pratishyaya में भी देखने को मिलते हैं, लेकिन रक्तज Pratishyaya में थोड़ा सा हल्का सा जो स्राव निकलता है, कभी कभी उसमें ब्लड भी आ सकता है। पित्त दोष के कारण जो जो ब्लड खराब हो जाता है या बिगड़ जाता है, उस कारण से आपको प्रति पित्त रक्तज Pratishyaya के कहा जाता है। तो ये जो सिम्टम्स है इसके अकॉर्डिंगली ये टाइप्स बनते हैं और इसके ऊपर ही हमें ट्रीटमेंट करनी होती है। तो वो तो आपको नाड़ी परीक्षण करवाने के बाद, वैद्य को दिखाने के बाद ही पता चलेगा। अब हमको उपाय उपाय क्या करने हैं उसके ऊपर, कुछ घरेलू उपाय आपको इसके ऊपर कर सकते हैं जो ये तीनों के अंदर आपको फ़ायदा करेगा। सबसे पहले स्टीम लेना ज़रूरी है, भाप लेना ज़रूरी है। पानी के अंदर आप तुलसी, पुदीना या दालचीनी इसको डाल करके आप उसको अच्छे से उबाल करके उसकी स्टीम ले सकते हैं, भाप ले सकते हैं, इसको भी फ़ायदा होता है। साथ ही साथ तुलसी, बेलपत्र और दुर्वा, इन तीनों का काढ़ा बना करके या उसका रस निकाल करके एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम को ले सकते हैं, इससे भी आपको फ़ायदा होता है। जिन लोगों को बुखार आता है इस समय में तो इसको इस ये करने से उसको फ़ायदा हो जाएगा। जिन लोगों को कफ की शिकायत ज़्यादा रहती है उसके अंदर आपको मुलेठी का चूर्ण आधा चम्मच और शहद दोनों को मिक्स करके आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम को ऐसा आप ले सकते हैं, उससे भी फ़ायदा होगा। लेकिन ये सब डिपेंड होता है आपके दोषों के अकॉर्डिंगली कितना कम ज़्यादा हो सकता है।
कोई भी इन्फेक्शन होता है तो उससे लड़ने के लिए हमें बॉडी की Immunity स्ट्रांग होना ज़रूरी है। खान पान में ध्यान देना ज़रूरी है। जिन कारणों से आपको तकलीफ़ हो रही है उसको पहले बंद करना चाहिए, जैसे बारिश में भीगना या बहुत समय तक सिर गीला रखना, ये सब चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए, तभी आपको इससे राहत मिलेगी। Immunity स्ट्रांग करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए जितना हो सके लिक्विड डाइट लीजिए, फल फ्रूट्स लीजिए, जो भी फर्मेंटेशन वाली चीज़ है उसको अवॉइड करिए, जैसे दही हो गया, बेकरी के आइटम्स, इसको थोड़ा सा अवॉइड करिए। ओवरऑल देखा जाए तो शरीर के अंदर ताकत होना ज़रूरी है, Immunity स्ट्रांग होना ज़रूरी है, तभी आपको कोई किसी भी वायरल इन्फेक्शन से बचने के लिए ताकत मिल जाती है या उससे आप लड़ सकते हैं, उससे प्रोटेक्ट हो सकते हैं आप। तो उसके लिए हमने जो काढ़ा बताया था उसको आप ले सकते हैं, उससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। आज के लिए इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, लाइक करिए, ताकि उन लोगों को भी इसका फ़ायदा हो सकेगा। आने वाले समय में ऐसे एक अलग एक टॉपिक को लेकर बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।